जय हिंद बच्चों। द हिंदू की न्यूज़ है irrational freebies by political parties irk Supreme Court. इसका मतलब देख रहे हैं आपको एक आपको एक इमेज दिखाई दे रही है, कुछ लोग अपने सर पर टीवियाँ रख के ले जा रहे हैं। टीवी के डिब्बे हैं, इसके अंदर टीवी है। तो ये जो टीवी है ना, वो अभी tamilnadu के सलेम में डिस्ट्रीब्यूट की गई थी कुछ poltical parties द्वारा, चूँकि इलेक्शन है। तो यहाँ पर जो पिटीशन है, पिटीशन में इसको बोला गया कि तमाशा has been going on for decades, कि ये तमाशा है ना, ये, ये पिछले कुछ वर्षों से लगातार चल रहा है, है ना, और ये हमेशा चलता जा रहा है। तो सुप्रीम कोर्ट पर इसके लिए एक पिटीशन फाइल की गई है कि क्यों ना कि Supreme Court Election Commission of India को ऐसा आदेश दे कि इस प्रकार की हरकतें जो भी poltical parties करती हैं, ठीक है, क्यों ना उनके इलेक्शन सिंबल को, जो उनका पार्टी का सिंबल है, उसे सीज कर दिया जाए। तो मोस्टली ये जो फ्री वाइज अनाउंस करती हैं पोलिटिकल पार्टियां इलेक्शन के समय पर कि टीवी देंगे। पहले तो अभी एक, एक poltical party tamilnadu में, अ, महिलाओं को मंगलसूत्र और कान की बालियां तक देती थी। तो इस तरह के मुद्दे हैं, काफ़ी उठाए जा रहे हैं। तो इन्हीं मुद्दों पर ये इलेक्शन, अ, कमीशन को संज्ञान लेने के लिए सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन फाइल की गई है। अब देखते हैं कि ये क्या है। दरअसल बोला है कि दरअसल जो इलेक्शन की प्योरिटी ऑफ प्रोसेस है, तो प्योरिटी ऑफ इलेक्शन प्रोसेस है वो इन प्रॉमिस से, इन, अ, distribution of irrational freebies से, है ना, प्रभावित होती, क्योंकि ये इसके लिए पैसा कहाँ से आता है, पब्लिक फंड का मिसयूज़ है, ठीक है। और इस, इस तरह के जो गिफ्ट हैं इनसे वोटर को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की जाती है, इनको प्रभावित करने की कोशिश की जाती है। तो ये वायलेट करते हैं प्योरिटी ऑफ इलेक्शन प्रोसेस को। और इसके लिए हमारे, अ, संविधान में आर्टिकल हैं, आर्टिकल 14 है, 14 है, आर्टिकल 162 है, आर्टिकल 266 का 3 है और आर्टिकल 282 है। तो इस तरह इसमें पिटीशन में इन सब चीज़ों का उल्लेख किया गया है। तो क्यों ना Election Commission of India political parties को बुला के एक मीटिंग करे और एक गाइडलाइन जारू, जारी करे जिसमें इस तरह के, के जो चीज़ें हैं फ्री बांटने वाली और इलेक्शन मैनिफेस्टो में, ए, इस तरह की चीज़ों का उल्लेख नहीं किया जाएगा, क्योंकि अगर ये सभी चीज़ें इलेक्शन के समय पर, थोड़ा उससे पहले या उसके बाद, ये मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का उल्लंघन करती हैं। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को इसमें कोई ना कोई एक, एक रिस्पॉन्स लेने की बात की गई है, ठीक है, क्योंकि directive principle of state policy, state policy में कुछ चीज़ें हैं, ठीक है, जहाँ पर कहा गया है कि स्टेट कई सारी वेलफेयर मेजर्स सिटीजन्स के लिए बना सकती है, कई सारी स्कीम्स बना सकती है, ठीक है, तो उसके लिए कोई ऑब्जेक्शन की बात नहीं की गई है, ठीक है। लेकिन लेकिन इलेक्शन के समय पर इस तरह के प्रॉमिस मत करिए, इस तरह की चीज़ों को डिस्ट्रीब्यूशन मत करिए, ताकि इलेक्शन की जो प्रक्रिया है, जो उसकी शुद्धता है, प्योरिटी ऑफ इलेक्शन प्रोसेस है, वो प्रभावित हो, क्योंकि इससे तुरंत वोटर प्रभावित हो जाता है। तो यहाँ पर इलेक्शन बॉडी है ना, यहाँ पर ट्रांसपेरेंसी की बात करनी है तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को इलेक्शन की ट्रांसपेरेंसी को मेंटेन करने के लिए इस तरह के जो प्रॉमिस हैं जो वोटर को तुरंत प्रभावित करते हैं, है ना, इसको इसको रेशनल प्रॉमिस कह सकते हो आप, या ब्रॉडली इंडिकेटेड वे हैं। इससे क्या होता है कि ये सभी चीज़ें वोटर पर पर तुरंत इन्फ्लुएंस डालती है। तो इन सभी चीज़ों को लेकर ये चीज़ें आई हैं कि डेमोक्रेसी में जो इलेक्टोरल प्रोसेस है, क्या वो इन चीज़ों से प्रभावित हो जाती है, और क्या इसमें जो पब्लिक का फंड है वो ख़राब नहीं होता, उसका मिसयूज़ नहीं है, और इलेक्शन के समय पर ही इस तरह के प्रॉमिस क्यों? तो चलिए, तो ये जो बात की गई है कि सार्वजनिक कोष जो पब्लिक फंड है वहाँ से तर्कहीन मुफ्त सुविधाओं वाली वस्तुओं का डिस्ट्रीब्यूशन नहीं करना है। आप डिस्ट्रीब्यूशन उनका करिए जो ज़रूरत की चीज़ें हैं, है ना, वो भी चुनाव के समय पे नहीं। तो राजनीतिक दलों के चुनाव चिन्ह जब्त करने और इनका राजनीतिक दलों का पंजीकरण रद्द करने की बात यहाँ पर निर्वाचन आयोग को निर्देश देने की मांग की गई है इस याचिका में कि सुप्रीम कोर्ट ऐसा निर्देश दे, क्योंकि मतदाता मतदाताओं से अनुचित लाभ हासिल करने के लिए इस प्रकार के लोक लुभावन उपाय ये हमारे संविधान का भी उल्लेख करते हैं और इन पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगाना होगा और निर्वाचन आयोग को इसके लिए कुछ ना कुछ उपाय करने होंगे। याचिका में ये भी कहा गया अदालत से कि चुनाव से पहले जो पब्लिक फंड से ये जो मुफ्त सुविधाएँ दी जा रही हैं, वस्तु दी जा रही हैं, ये ये मतदाताओं को अनुचित रूप से प्रभावित करते हैं और ये समान अवसरों को बिगाड़ने वाला है। चुनाव प्रक्रिया इससे इससे खराब होती है, एक चुनाव प्रक्रिया की शुद्धता खराब होती है। तो सत्ता में बने रहने के लिए सरकारी खजाने से मतदाताओं को रिश्वत देने के समान है एक तरीके से देखा जाए तो, और ये लोकतांत्रिक सिद्धांतों का एक तरीके से देखा जाए तो उल्लंघन माना जाना चाहिए। अब राजनीतिक दलों का पंजीकरण की प्रक्रिया भी मैं थोड़ा सा बता देता हूँ कि लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम है एक, एक रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951, उसकी एक धारा है 29 ए, उसके तहत इन दलों का पंजीकरण होता है। अगर किसी भी राजनीतिक दल को कल मान लो आपको पंजीकरण कराना हो तो आप अपनी पार्टी की स्थापना करिए और इस स्थापना के 30 दिनों के अंदर इस धारा 29 ए के तहत आप क्या करेंगे, आपको चुनाव जो निर्वाचन आयोग है उसके सामने आपको अपना आवेदन करना होगा।
और भारत के संविधान में एक अनुच्छेद है 324 और पीपल रिप्रेजेंटेशन एक्ट 1951 की जो धारा है 29 ए, इसका यूज़ करते हुए भारतीय निर्वाचन आयोग आपको कुछ दिशा निर्देश जारी करेगा। अब कौन सा दल राष्ट्रीय राजनीतिक दल होगा और कौन सा दल राज्य स्तर का होगा, इसमें भी कई सारे पेच हैं। अब जो <coughs> जो नेशनल poltical party होती है उसको अगर मान्यता लेनी है तो किसी भी चार या अधिक राज्यों में आप वहाँ के आम चुनाव या फिर विधानसभा चुनाव में शामिल हुए और वहाँ पर जो टोटल वोटिंग हुई थी उसका न्यूनतम छः परसेंट वैलिड वोट आपको हासिल करने होंगे। इसके अलावा आप क्या कर सकते हो, किसी भी राज्य अथवा राज्यों से लोकसभा में मिनिमम चार सीटों पर विजय आपके कैंडिडेट्स को मिली हो और राजनीतिक दल द्वारा लोकसभा चुनाव में कुल लोकसभा सीटों की दो प्रतिशत, दो प्रतिशत कितनी हो जाएंगी, करीबन ग्यारह सीटें हो जाएंगी, पाँच सौ तैंतालीस का पर जीत हासिल करनी हो। ये सदस्य कम से कम तीन अलग अलग राज्यों से चुने गए हों। ये जो ग्यारह सदस्य हैं वो तीन अलग अलग राज्यों से चुने गए हों, तो आपको रा, राष्ट्रीय स्तर की पार्टी का सिंबल मिल जाएगा। अब राज्य स्तरीय राजनीतिक दल के लिए अगर आप स्टेट poltical party के रूप में मान्यता चाहते हैं तो राज्य में लोकसभा और विधानसभा के चुनाव में होने वाले मतदान के वैलिड वोटों का मिनिमम सिक्स परसेंट आपको हासिल करना होगा और इसके लिए आपको संबंधित राज्य की विधानसभा में कम से कम दो सीटों पर जीत भी हासिल करनी होगी। तो किसी भी राजनीतिक दल के लिए राज्य की विधानसभा के लिए होने वाले चुनाव में कुल सीटों का तीन परसेंट याद रखिएगा अथवा तीन सीटें जो भी अधिक हो वो हासिल करनी होंगी। अब इससे कई सारे राज्य में लाभ मिलते हैं, बेनिफिट मिल जाते हैं जब आप राज्य स्तरीय पार्टी या राष्ट्रीय स्तर की पार्टी हो जाते हो। राज्य स्तरीय राजनीतिक दल के रूप में किसी जो पार्टी है वो रजिस्टर्ड है तो राज्य में अपने उम्मीदवारों को दल के लिए एक सुरक्षित चुनाव चिन्ह आवंटित करने का एक अधिकार मिल जाता है कि उसकी चुनाव चिन्ह पर राज्य में पूरी जगहों पर उसके उसके लोग चुनाव लड़ सकते हैं। राष्ट्रीय राजनीतिक दल के रूप में मान्यता प्राप्त उम्मीदवार को भी यही चुनाव चिन्ह मिलेगा आपको, ठीक है। और ये जो चुनाव चिन्ह होगा बड़ा सुरक्षित होगा, कोई दूसरी पार्टी को नहीं मिलेगा। अब मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय या राज्य स्तरीय दलों के उम्मीदवारों को नामांकन पत्र दाखिल करते वक्त सिर्फ एक प्रस्तावक लाना होगा। साथ ही उन्हें मतदाता सूचियों में संशोधन के समय मतदाता सूचियों के दो सेट निःशुल्क भी दिए जाएंगे, ठीक है। तो और एक चीज़ और है कि आम चुनाव के दौरान उन्हें आकाशवाणी और दूरदर्शन पर प्रसारण की सुविधा भी मिलेगी। और एक होता है स्टार कंपेनर, स्टार प्रचारक, ठीक है। तो राजनीतिक दल जो हैं राज्य स्तरीय और राष्ट्रीय, तो इसमें कुछ स्टार प्रचारकों की एक लिस्ट है, वो आपको चुनाव आयोग को देने होगा। तो क्या होगा, उनकी यात्रा का खर्च उस उम्मीदवार या दल के खर्चे में नहीं जोड़ा जाएगा। तो इस तरह की ये सारी चीज़ें हैं जो निर्वाचन आयोग द्वारा राजनीतिक दलों को को कैसे मान्यता दी जाती है। अब इसमें एक बनता है, एक, एक क्वेश्चन बनता है कि इनको आ, को जो जो सिंबल है वो कैसे मिलता है। तो मैंने इस पर एक वीडियो बनाया हुआ है, आप वहाँ पर जाके देख सकते हैं कि स्टार प्रचारक पर भी मैंने बनाया हुआ है वीडियो और जो उनको सिंबल मिलता है उस पर भी, तो आप वो वहाँ से देख सकते हैं। नमस्कार, जय हिंद।